स्टार्ट करते हैं बच्चों, ध्यान देना। Okay, let's go. सो अभी हम आ रहे हैं चैप्टर ऑपरेशन एंड मिसमैनेजमेंट के ऊपर। ऑपरेशन एंड मिसमैनेजमेंट में सबसे पहली चीज जो जरूरी है चैप्टर के अंदर वो है इस चैप्टर में पूछे गए केस लॉस। मैंने मेरे रेगुलर बैच के अंदर नियरली पूरा डेढ़ लेक्चर, मतलब नियरली साढ़े तीन चार साढ़े चार घंटे सिर्फ केस लॉस डिस्कस किए थे ऑपरेशन एंड मिसमैनेजमेंट चैप्टर के। जो मेन लैंडमार्क केस है वो यहाँ पे दिए है। हालांकि क्वेश्चनर के अंदर मैंने ज्यादा केस लॉस दिए थे, बहुत सारे बच्चों के क्वेरीज आए कि सर क्वेश्चनर में आपने जो केस लॉस दिए हैं एडिशनल वो हमने पढ़ने हैं क्या, वो एक बार रीड करके छोड़ दो, लेकिन आपको याद सिर्फ ये केस लॉस करने हैं जो काम के हैं, ठीक है। ऑपरेशन एंड मिसमैनेजमेंट का सबसे पहला केस Law आता है फॉस वर्सेस हर्बोटल, जो यहां नहीं दिया है, जिसके अंदर बोला है कि single person can also claim operation, ठीक है। नॉर्मली मेजोरिटी लोगों ने एप्लीकेशन करना चाहिए ऑपरेशन एंड मिसमैनेजमेंट के लिए, पर फॉस वर्सेस हर्बोटल केस का नाम आप कोट कर सकते हो, सिंगल पर्सन भी ऑपरेशन क्लेम कर सकता है, ये आपने याद रखना है। फिर दूसरा केस आता है, ये छोटे छोटे मैंने डायरेक्ट डिसीजन दिए हैं, फैक्ट वगैरह डिस्कस करने के लिए हमारे पास समय नहीं है, इसलिए मैं स्ट्रेट अवे केस और उसके डिसीजन दे रहा हूं। <clears throat> Operation के अंदर सबसे पहला केस आता है Needle Industries India Limited versus Needle Industries New India Holding Limited. इसके अंदर यह बोला गया है कि भाई आ, कोई भी सिचुएशन में आप अगर ऑपरेशन क्लेम करना चाहते हो तो बेटा अनवाइज और केयरलेस एक्ट के ऊपर ऑपरेशन के क्लेम नहीं हो सकता। अनवाइज या केयरलेस एक्ट, जैसे मैं अगर बोलूं कि भाई मेंबर्स मीटिंग में नहीं आए, ठीक है, दो चार मेंबर मीटिंग में नहीं आए, तो बचे हुए मेंबर्स उनके ऊपर ऑपरेशन क्लेम नहीं कर सकते कि ऑपरेशन है मेंबर्स मीटिंग में नहीं आ रहे। वैसे भी प्रेजेंट एंड वोटिंग है तो आप आपका डिसीजन ले लो, पर इसको ऑपरेशन नहीं बोला जा सकता। जैसे मेंबर्स मीटिंग में नहीं आया, कोरम मीट नहीं हुआ, इसलिए जनरल मीटिंग नहीं हो पा रही, this cannot be a case of operation. Unwise और केयरलेस एक्ट ऑपरेशन नहीं होगा। Needle Industries versus Needle Industries New India Limited बड़ा काम का केस है। दूसरा Sindri Iron Foundry Private Limited, इसके अंदर बोला है single act of operation having continuous impact could not also constitute an operation, could also constitute operation. For example, अब इसके लिए मैं थोड़ा सा ओपन करके दिखाना चाहूंगा चार्ट, ये आपको समझ में आने में थोड़ी सी तकलीफ होगी, इसलिए मैं थोड़ा सा चार्ट ओपन करता हूं, होल्ड कीजिए, ठीक है। कंसेप्चुअली इसको समझना जरूरी है, तो बोर्ड के ऊपर ध्यान देना, ठीक है। ओके, होल्ड, देखना पड़ेगा।
नोटिस ऑफ मीटिंग कह दिया, ठीक है। सिंपली मैं इसको एक्सप्लेन करता हूँ, चार्ट फिलहाल I guess available नहीं है, इस चीज को याद रखना। समझो आपने आ, किसी मेंबर को अगर बोनस नहीं दिया, फॉर एग्जाम्पल अगर आपने किसी मेंबर को बोनस नहीं दिया या आपने किसी मेंबर को चार साल पहले डिविडेंड नहीं दिया, थोड़ा सोच के बोलना, अगर आपने किसी मेंबर को चार साल पहले बोनस नहीं दिया या अगर आपने किसी मेंबर को चार साल पहले डिविडेंड नहीं दिया तो कौन सी चीज का आज के दिन तक असर होगा? तो अगर आप सोचो तो डिविडेंड आपने चार साल नहीं दिया, चार साल पहले नहीं दिया, उसका असर आज नहीं होगा। लेकिन चार साल पहले आपने जो बोनस शेयर्स नहीं दिया उसका असर आज तक होगा, क्योंकि आज भी उन शेयर्स के ऊपर के वोटिंग राइट वो इस्तेमाल नहीं कर सकता, उन शेयर्स के ऊपर डिविडेंड उसको नहीं मिलेगा, उन शेयर्स का ऊपर और भी अगर बोनस डिक्लेयर किया है तो वो भी उसको नहीं मिलेगा। तो जो चीज पहले थी, देखो डिविडेंड पहले ऑपरेशन था पर आज नहीं है, पर अगर कोई चीज है जो पीछे ऑपरेशन थी, बोनस ना देना, वो अगर आज भी इंपैक्ट कर रही है तो उसे ऑपरेशन माना जाएगा। ये Sindri iron foundry private limited में बोला है, सिंगल लाइन में डिसीजन। राव वर्सेस राजेश्वरी रामाकृष्णन बोलती है, इस केस में बोला गया है कि ऑपरेशन सिर्फ मेंबर के ऊपर हो सकता है। हालांकि पर्सनली मैं इसको बिल्कुल सपोर्ट नहीं करता, ऑपरेशन किसी भी स्टेक होल्डर के ऊपर हो सकता है। गवर्नमेंट को टैक्स पे ना करना है, गवर्नमेंट को ऑपरेशन है, एम्प्लॉइज को सैलरी पे ना करना है, इसे एम्प्लॉइज को ऑपरेशन है, सोसाइटी को डैमेज करना ये सोसाइटी के ऊपर ऑपरेशन है, एनवायरमेंट को पोल्यूट करना ये एनवायरमेंट के ऊपर ऑपरेशन है। पर राव वर्सेस राजेश्वरी रामाकृष्णन बोलता है ऑपरेशन सिर्फ मेंबर पे हो सकता है और ये केस इंस्टीट्यूट ने दिया इसलिए मेरे को देना जरूरी है, पर पर्सनली मैं इसको सपोर्ट नहीं करता। सेठ वर्सेस मोहनलाल गणपतराम के अंदर बोला गया है कि अगर कोई इलीगल एक्टिविटी है, अगर कोई इलीगल एक्टिविटी है तो वो नेसेसरीली ऑपरेशन होना जरूरी नहीं है। फॉर एग्जाम्पल ड्रग्स बेचे गए और ड्रग्स बेचने के बाद में मेंबर्स को प्रॉफिट हुआ तो मेंबर्स के राइट डैमेज नहीं हुए, उन्हें प्रॉफिट हुआ है, तो इसको हम ऑपरेशन नहीं बोलेंगे। ये किसी भी एंगल से ऑपरेशन नहीं हो सकता। इलीगल एक्टिविटी हमेशा ऑपरेशन होना जरूरी नहीं है और लीगल एक्टिविटी कभी भी ऑपरेशन नहीं होता। ये चीज को आपको अच्छे से समझना जरूरी है। क्लियर है आंसर? अभी तक जितने केस लॉज दिए अगर आपके बुक में होंगे तो एक बार सिर्फ रीड कीजिए। Go for it first. चाहिए तो स्ट्रीमिंग में छोटा सा प्रॉब्लम है, दो मिनट वेट करना।
चलो डन, छोटा सा प्रॉब्लम था, ओके फाइन। सो ये चीज को याद रखना। इसके बाद में हम अगले केस के ऊपर जा रहे हैं, सेठ मोहनलाल गणपतराम के बाद में चंद्र कृष्णन गुप्ता वर्सेस पन्नालाल गिरधारीलाल। ये केस के अंदर सिंपली ये बोला गया है non declaration of dividend is not operation. देखो एक बात को समझना, डिविडेंड को डिक्लेयर ही नहीं किया ये ऑपरेशन नहीं हो सकता। कि आपने डिविडेंड डिक्लेयर ही नहीं किया, it can not be operation. हाँ, अगर आपने डिविडेंड डिक्लेयर किया और किसी को स्पेसिफिकली नहीं दिया तो ये ऑपरेशन जरूर हो सकता है, पर डिविडेंड को डिक्लेयर ही ना करना ये ऑपरेशन नहीं हो सकता। ये चीज को समझना जरूरी है। क्लियर है कंसेप्ट? फिर अगला है Rashmi Seth versus Semen India limited, ठीक है, तो बहुत अच्छे तरीके से इसके ऊपर ध्यान देना, ये केस थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। समझो कभी माइनॉरिटी को इलीगल इशू ऑफ शेयर्स हो गए, ऐसा हो सकता है कि कई बार मीटिंग के अंदर मेजोरिटी एब्सेंट थी, माइनॉरिटी ने फायदा उठाया और खुद को शेयर इलीगली इशू कर लिए। तो ऐसे सिचुएशन के अंदर रश्मि सेठ वर्सेस सेमिन में लिखा है कि मेजोरिटी अगर माइनॉरिटी में कन्वर्ट हो जाती है तो ये भी ऑपरेशन कहा जाएगा और मेजोरिटी को रिलीफ दिया जाएगा। इसके साथ में एक और केस है V Sebastian versus City Hospital और Jalandhar Chakravarti versus Power Tools and Appliances Limited, जो ये कहता है कि majority minority share holding pattern के अंदर अगर चेंज होता है, ठीक है, और illegal of issue of share किया जाता है तो ऐसे सिचुएशन में इसको ऑपरेशन बोला जाएगा। ये चीज को समझना जरूरी है। अगला Alliance Securities versus Legal Industries और शांति देवी गायकवाड़ वर्सेस संग्राम सिंह पी गायकवाड़। इसके लिए मेरे पास नोटिस का एक चार्ट बनाया हुआ है, मैं उसको पहले समझाना चाहूंगा बड़े अच्छे तरीके से, तो ही जाके समझ में आएगा। पूरा ध्यान बोर्ड के ऊपर देना। Let's go.
ध्यान देना, देखो नोटिस ऑफ मीटिंग हर डायरेक्टर, हर मेंबर को, हर बोर्ड मीटिंग और हर जनरल मीटिंग के लिए देना जरूरी है। लेकिन अगर आपने नोटिस देते वक्त कहीं पे ओमिशन कर दिया, अगर आपने नोटिस, अच्छा मैंने जितने केस लॉज डिस्कस किए, it is quite possible कि आपको लग रहा होगा कि सर ये केस लॉज आप फटाफट फटाफट बोल दिया, हमने ये सुने भी नहीं है या समझ में नहीं आए। तो बेटा मेरे पास ऑप्शन नहीं है, ये वन डे रिविजन है, समझने की कोशिश करना। ओरिजिनल बैच के अंदर चार साढ़े चार घंटे तक ये सब केस लॉज हम डिस्कस करते हैं। So it is quite difficult कि यहाँ पे इनके फैक्ट्स, अगर मैं फैक्ट ओपन करके बैठूं तो एक एक केस बीस बीस मिनट तक चलेगा। कंसेप्ट समझ में आ रहा है सबको? हाँ ना? तो इसको थोड़ा अवॉइड करना, बीस मिनट कुछ कुछ केसेस तो हाफ हाफ आवर तक चल सकते हैं, तो प्लीज उसको थोड़ा अवॉइड करना। जितना मैंने हो सकता था दिया, आप उसके स्क्रीनशॉट लेकर रखो रिवर्स करके, पर यह जरूरी है। So omission to give notice, omission के केस में आते हैं, नोटिस के ऊपर दो केस लॉज है, Shanti V Gaikwad versus Sangram Singh P Gaikwad, Alliance Securities versus Regal Industries. अगर आपने नोटिस देने में ओमिशन किया सभी मेंबर्स को, ठीक है, सभी मेंबर्स को आपने नोटिस देने में ओमिशन किया और आप जनरल मीटिंग होल्ड किए, तो मीटिंग आप होल्ड कर ही नहीं सकते, वो इनवैलिड है, ठीक है। अगर आपने ऑल मेंबर्स को नोटिस नहीं दिया और फिर भी आप जनरल मीटिंग होल्ड करते हो तो it is a clear case of oppression. दूसरा, आपने ओमिशन टू नोटिस किया, नोटिस नहीं दिया किसी स्पेसिफिक मेंबर को, किसी स्पेसिफिक मेंबर को नोटिस नहीं दिया, अगर वो जनरल मीटिंग अटेंड करता है फिर भी बेशरम जैसे, it is not oppression. लेकिन अगर वो मीटिंग अटेंड नहीं करता है तो वो ऑपरेशन क्लेम कर सकता है क्योंकि उसको नोटिस नहीं दिया गया। Omission to give a notice can be an oppression. वही अगर शॉर्ट नोटिस है, अब इसके अंदर दिक्कत है क्योंकि बोला गया है कि इसके अंदर कि short notice is not an oppression, पर यह हमेशा सच है, जरूरी नहीं है। शॉर्ट नोटिस आपने सभी मेंबर को दिया तो आपको पता होगा कि सेक्शन एक सौ एक जो ऑर्डिनरी नोटिस का है उसके अंदर लिखा है कि पचानवे percent share holder short notice को रेटिफाई कर सकते हैं। सीए इंटर में यह था, अगर रेटिफाई कर लिया है या नहीं भी किया तो it is not oppression, इसको ऑपरेशन नहीं बोला जाएगा क्योंकि सभी मेंबर को शॉर्ट नोटिस दिया है। लेकिन किसी स्पेसिफिक मेंबर को शॉर्ट नोटिस दिया और वो मीटिंग अटेंड करता है तो ऑपरेशन नहीं है। लेकिन अगर स्पेसिफिक मेंबर को नोटिस दिया और वो नहीं दिया, शॉर्ट नोटिस दिया, तो ऐसे केस में वो अटेंड नहीं कर सकता, तो इसे ऑपरेशन बोला जाएगा। ये दो केसेस के ऊपर ये दो डिसीजंस आए हैं। मैं चाहूंगा चार्ट का एक बार फोटो खींच कर रखो, गो फॉर it fast.
चलो डन, ले लिया सबने स्क्रीनशॉट, एवरीबॉडी डन। अच्छा, ये चीज होने के बाद में हम अगले केसेस के ऊपर जा रहे हैं जो केसेस है मिसमैनेजमेंट के। मिसमैनेजमेंट में चार केसेस बड़े इंपॉर्टेंट है, जिसमें पहला है S M Ramakrishna Rao versus Bangalore race club, जिसके अंदर बोला है violation of condition of M O A by person in charge of management leads to mismanagement. अगर सिंपली अब मैं इस चीज को थोड़ा सा एक्सप्लेन करूं तो मैंने लेक्चर नंबर वन के अंदर ये बेसिक एक्सप्लेन किया था कि Companies Act to override M O A A O A. तो सिर्फ एमओए एओए क्या, अगर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर ने memorandum article company law, company law के ऊपर के ओवरराइडिंग Law जैसे सेबी, बैंकिंग रेगुलेशन ऐसा, उसके ऊपर के overriding law, criminal procedure, civil procedure, उसके ऊपर ओवरराइडिंग इंडियन पिनल कोड, उसके ऊपर ओवरराइडिंग कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया, उसके ऊपर ओवरराइडिंग है सार्क के रीजनल लॉज, लेक्चर वन में मैंने मेंशन किया है, उसके ऊपर ओवरराइडिंग है यूनाइटेड नेशंस के लॉज। तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर ने उसके ऊपर अप्लीकेबल होने वाले किसी भी डॉक्यूमेंट को वायलेट किया तो भी ये मिसमैनेजमेंट है। तो सिर्फ एमओए ओए की बात नहीं है, यहाँ पे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर ने किसी भी डॉक्यूमेंट को ओवरराइड किया तो भी इसको मिसमैनेजमेंट बोला जाएगा। दूसरा री मलयालम प्लांटेशन हम ऑलरेडी देख चुके हैं, सेक्शन अस्सी एक सौ अस्सी मैंने आपको जब पढ़ाया तो मैंने बोला था कि ऑपरेशन मिसमैनेजमेंट में मलयालम प्लांटेशन इंडिया लिमिटेड के अंदर ही आएगा, जिसके अंदर बोला गया है कि अगर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर ने कोई रेजोल्यूशन पास किया जिसके लिए एक सौ अस्सी का जनरल मीटिंग का अप्रूवल चाहिए था, पर बोर्ड ने बिना अप्रूवल लिए वो चीज कर दी, जैसे सेल ऑफ अंडरटेकिंग कर दिया, investment other than trust securities कर दिया, बोरोइंग ले लिया more than paid up capital free reserve securities premium से आधा, तो ऐसे सिचुएशन में इसे मिसमैनेजमेंट बोला जाएगा। Suresh Kumar Sanghi versus Supreme Motors में लिखा रहा है कि अगर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर में डिस्प्यूट होता है तो it is clear case of mismanagement. और R S Mathur versus H S Mathur में ये बोला गया है कि भैया मिसमैनेजमेंट ये प्रेजेंट कंटिन्यूअस और फ्यूचर होता है, ऑपरेशन सर प्रेजेंट कंटिन्यूअस होता है। ये चीज के लिए भी एक छोटा सा डायग्राम है, मैं चाहूंगा वो भी मैं आपको दिखा दूं। केसेस समझने में हो सकता है थोड़ी सी दिक्कत हो रही हो, ऑप्शन नहीं है, पर केसेस ये काफी इंपॉर्टेंट है। जैसे ऑपरेशन ये पास्ट नहीं हो सकता, ये सिर्फ प्रेजेंट कंटिन्यूअस हो सकता है, फ्यूचर नहीं हो सकता। फ्यूचर में मुझे डिविडेंड नहीं मिलेगा, ये अभी ऑपरेशन नहीं हो सकता। मिसमैनेजमेंट पास्ट नहीं हो सकता, पर मिसमैनेजमेंट प्रेजेंट और फ्यूचर जरूर हो सकता है। फ्यूचर में हमारे कंपनी में गलत सलत डायरेक्टर अपॉइंट किए जा सकते हैं, ये मिसमैनेजमेंट का केस जरूर हो सकता है। क्लियर है कंसेप्ट? ये है ऑपरेशन एंड मिसमैनेजमेंट के केसेस। चाहिए तो इस चार्ट का भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए। निधि चैप्टर काफी इंपॉर्टेंट है, हर बार नॉर्मली चार से आठ मार्क के लिए पूछा जाता है। डन।
चलो हो गया सबका। अब ये चीज होने के बाद में मैं बढ़ रहा हूं आगे। अब मैं शुरू कर रहा हूं सेक्शन नंबर दो सौ इकतालीस के साथ में, तो मुझे पूरा ध्यान बोर्ड के ऊपर चाहिए। मैं जाता हूं पी पी टी के ऊपर, just wait for this. Okay, सबसे पहले एरिया के अंदर मैं जा रहा हूं। Section number दो सौ इकतालीस Oppression and Mismanagement को डिफाइन करता है, पर दो सौ इकतालीस इतना नालायक सेक्शन है, मतलब इतना हद नालायक सेक्शन है कि जिसकी कोई हद नहीं, सस्ते नशे वाला सेक्शन है। दो सौ इकतालीस में बोला है कि ऑपरेशन एंड मिसमैनेजमेंट आप कैसे कर सकते हो, तो बोले दो सौ चौवालीस में बोला है। हालांकि दो सौ इकतालीस का नाम है application for operation and mismanagement and दो सौ चौवालीस का नाम है मैनर ऑफ एप्लीकेशन। अब इन्होंने क्यों दो सेपरेट सेक्शन किए, इनको दुनिया में इन्हीं को मालूम। दो सौ इकतालीस में ही एप्लीकेशन दे सकते थे, नहीं। ऑपरेशन मिसमैनेजमेंट चैप्टर का ड्राफ्टिंग जो है ना इतना वाहियात है। दो सौ इकतालीस में एप्लीकेशन फॉर ऑपरेशन मिसमैनेजमेंट, तो हमें लगता है वहां एप्लीकेशन होगा, नहीं, वहां बोला है दो सौ चौवालीस में एप्लीकेशन होगा। खुदा ना खास्ता अच्छी बात है, दो सौ चौवालीस फोर में नहीं बोला कि नहीं देखो दो सौ सैंतालीस में होगा, दो सौ सैंतालीस में और लगाते जाओ लिंक जिंदगी के अंदर, ऐसा कोई ड्राफ्टिंग नहीं करता। दो सौ बयालीस में order of N C L T, order of N C L T ये एप्लीकेशन के मैनर के पहले ही दे दिया है सेक्शन में। दो सौ तैंतालीस में उनके कंपेंसेशन भी डिस्कस कर दिए, फिर दो सौ चौवालीस में बोला कि नहीं इस तरीके से ऑपरेशन का एप्लीकेशन होना चाहिए। क्या संबंध है? हालांकि इस जबरदस्ती सेक्शन बढ़ाया गया है। दो सौ इकतालीस में आप मस्त तरीके से एप्लीकेशन मैनर बोल सकते थे, दो सौ बयालीस में ऑर्डर, दो सौ तैंतालीस में कंपेंसेशन, दो सौ चौवालीस में क्लास एक्शन वाला सिचुएशन आप क्रिएट कर सकते थे, दो सौ पैंतालीस में खत्म हो जाता था चैप्टर चार पांच सेक्शन में। एनीवेज आगे आप रिवीजन कर रहे हैं। So application under operation and mismanagement, company having share capital one hundred members, one tenth of number of members और one tenth of issued capital holders application कर सकते हैं। क्लियर है? इसमें से which ever is lowest. दूसरा, गारंटी कंपनी के केस में आपको ऑलरेडी पता होगा one fifth of total number of member apply कर सकते हैं, ट्वेंटी परसेंट, और C G normally suo motu application कर सकता है, वो तो अलग ही बात है, that is totally allowed. Concept समझ में आ रहा है सबको? हाँ है ना। उसके बाद में नीचे दिया गया है एप्लीकेशन टू सी एल टी, आप कंपनी Law ट्रिब्यूनल को एप्लीकेशन कर सकते हो ऑपरेशन एंड मिसमैनेजमेंट के केस में। जिस सिचुएशन में यह बोला गया है कि कौन कौन से शेयर्स एप्लीकेशन के लिए चलेंगे कौन से नहीं। अनपेड कॉल्स ऑन शेयर्स अगर पेंडिंग है तो आप एप्लीकेशन नहीं कर सकते, जॉइंट होल्डर्स एप्लीकेशन कर सकते हैं, members in dematerialised form application कर सकते हैं, प्रेफरेंस शेयर्स अप्लाई कर सकते हैं, शेयर वारंट वाले नहीं कर सकते because वो रजिस्टर्ड मेंबर नहीं है। Transfer until transfer is registered can not apply कर सकता because वो रजिस्टर्ड नहीं है। Person holding decree of rectification of register of member, खुद का नाम डालने के लिए कोर्ट का ऑर्डर है उसके पास, वो भी अप्लाई कर सकता है। लीगल रिप्रेजेंटेटिव ऑफ डिसीज भी अप्लाई कर सकता है। तो याद आपने ये नहीं रखना है कौन अप्लाई करता है, याद ये रखना है कौन नहीं कर सकता।
Unpaid capital, share warrant and transfer until transfer is registered. लिखो कमेंट में, तीन लोग अप्लाई नहीं कर सकते, unpaid capital, share warrant, transfer until transfer registered. डालो कमेंट के अंदर, ये याद रहना चाहिए, एग्जाम में इसी के ऊपर सवाल पूछे जाते हैं। कंसेप्ट समझ में आ रहा है सबको? हाँ है ना। फिर ये बोला गया है कि अगर आपने एप्लीकेशन ऑलरेडी कर दिया है, समझो सौ लोग है, सौ लोगों ने एप्लीकेशन कर दिया, बाद में इसमें से किसी ने शेयर बेच दिए तो भी एप्लीकेशन वैलिड है, बाद में किसी ने एप्लीकेशन रिवोक कर लिया तो भी एप्लीकेशन वैलिड है, बाद में अगर किसी के एप्लीकेशन के ऊपर डिस्प्यूट क्रिएट हो गया तो भी एप्लीकेशन वैलिड है। तो बेसिकली एक बार एप्लीकेशन होने के बाद में नॉर्मली उसको इनवैलिडेट नहीं किया जा सकता, वो एप्लीकेशन वैलिड रहेगा अगर उसको ट्रिब्यूनल को किया गया है तो उससे डिसीजन आएगा ही आएगा। ये चीज को आपने याद रखना है। इसके ऊपर भी बहुत सारे केस लॉज है, पर ये इतने ज्यादा exam point of view don't know important है या नहीं है, हो भी सकते हैं, तो आप इसका स्क्रीनशॉट लेकर रखिए, खुद एक बार पढ़ने की कोशिश करना। Go for it first. Side में हट जाता हूँ, चलो डन। ओके, ये चीज होने के बाद में मैं अगले कंटेंट के ऊपर जा रहा हूं और अगला है ऑर्डर ऑफ एन सी एल टी। मतलब ऑपरेशन एंड मिसमैनेजमेंट में आपने अप्लाई किया, एन सी एल टी क्या क्या ऑर्डर पास कर सकता है। तीन टाइप के ऑर्डर है। पहला ऑर्डर है against share holder and membership, दूसरा अगेंस्ट मैनेजमेंट और तीसरा ऑर्डर है against employees and third person. Heading गलत है यहाँ पे, सो अगेंस्ट एम्प्लॉइज और थर्ड पर्सन ये ऑर्डर पास किया जा सकता है। अगेंस्ट मेंबर, एक मेंबर के शेयर दूसरे को ट्रांसफर करो, ये ऑर्डर दिया जा सकता है ऑपरेशन को रोकने के लिए। रिडक्शन ऑफ कैपिटल का ऑर्डर हो सकता है, रेस्ट्रिक्शन ऑन अलॉटमेंट और ट्रांसफर ऑफ शेयर्स का भी ऑर्डर हो सकता है कि किसी को शेयर अलॉट करने से अगर वो और ऑपरेशन करेगा तो रोक देंगे। अगेंस्ट मैनेजमेंट, पहले तो हम उसको टर्मिनेट कर सकते हैं, हम उसको मॉडिफाई कर सकते हैं, हम उसने अगर कोई अनड्यू गेन लिया है तो अनड्यू गेन को रिकवरी कर सकते हैं, हम नॉमिनी डायरेक्टर अपॉइंट कर सकते हैं, nominee director of C G, nominee director of N C L T, ये यहां से उठाया गया है, क्लियर है। और फिर हम बोर्ड ऑफ डायरेक्टर का manner and appointment of new board of director बोल सकते हैं, किस तरीके से नए बोर्ड ऑफ डायरेक्टर आएंगे। अगेंस्ट एम्प्लॉय थर्ड पर्सन, आप फ्यूचर में अफेयर कंडक्ट करने का ऑर्डर पास कर सकते हो, आप कॉस्ट लगा सकते हो ऑपरेशन एंड मिसमैनेजमेंट का, आप कोई भी गुड्स का, सर्विसेज का, प्रॉपर्टी का, पेमेंट का, कोई भी थर्ड पार्टी का एग्रीमेंट आप कैंसिल कर सकते हो। ये ऑर्डर है टू फोर्टी टू के, मैंने स्पेसिफिक कैटेगरीज में दिए, चार्ट कैसा लगा बताना, ये छोड़ के और कोई ऑर्डर नहीं है। इसमें अगर आपका एग्रीमेंट टर्मिनेट होता है, डायरेक्टर को हकला जाता है, थर्ड पार्टी का कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल होता है, इसमें किसी के साथ पे कुछ भी गलत होता है, एन सी एल टी ने गलत किया है, और अगर एन सी एल टी ने गलत किया है तो आप कंपेंसेशन क्लेम नहीं कर सकते, because ये ऑपरेशन एंड मिसमैनेजमेंट के खिलाफ है, पब्लिक इंटरेस्ट में है, so you have no right to claim a compensation. ये नो कंपेंसेशन बोला गया है टू फोर्टी थ्री में। कहां बोला गया है? टू फोर्टी थ्री। ये चीज को आपने अच्छे तरीके से याद रखना चाहिए, तो स्क्रीनशॉट ले लो, गो फॉर it first.
चलो done everybody, thank you so much guys, सबको पसंद आ रहा है तो बहुत अच्छी बात है। ये चीज होने के बाद में अगला, अब एक्शंस तो एनसीएलटी ने ले लिए। इस केस में एक खास पावर है एनसीएलटी के पास। अगर एनसीएलटी इस केस में ऐसा कोई ऑर्डर पास करे जिसमें अमेंडमेंट ऑफ एमओए हो, गौर से सुनना मैं क्या कह रहा हूं, एनसीएलटी ऐसा कोई ऑर्डर पास करे जिसमें अमेंडमेंट ऑफ एमओए हो, तो इस बार अमेंडमेंट ऑफ एमओए एओए ये कंपनीज एक्ट को भी ओवरराइड कर सकता है, क्योंकि एनसीएलटी ने पास किया है पब्लिक इंटरेस्ट में। बड़े गौर से सुनना, एनसीएलटी ने एमओए एओए का अमेंडमेंट ऑर्डर पास किया है तो ये कंपनीज एक्ट को भी ओवरराइड कर सकता है क्योंकि ये पब्लिक इंटरेस्ट में है। समझ में आया? ये खास पावर है टू फोर्टी टू का। पूरे कंपनीज एक्ट के चार सौ सत्तर सेक्शन में इकलौता सेक्शन है, इकलौता सेक्शन, इकलौता सेक्शन जिसमें पावर है कि एमओए एओए कंपनीज एक्ट को ओवरराइड करेंगे, अदरवाइज ये हो नहीं सकता। सेक्शन सिक्स ने बोला है ये नहीं हो सकता, पर इकलौता सेक्शन है जिसमें हो सकता है। इसको खास करके याद रखना, एग्जाम में पूछने के चांसेस है। कंसेप्ट समझ में आ रहा है सबको? हाँ ना। ये चीज होने के बाद में अगली चीज आती है बच्चों, टू फोर्टी फोर हो चुका है, टू फोर्टी फाइव के ऊपर हम जा रहे हैं। क्लास एक्शन अमेंड हुआ है, क्लास एक्शन अमेंड हुआ है, आइए सब जन साथ में amendments, C A final class action amend हुआ है। अगर आपको याद होगा तो अमेंडमेंट लेक्चर में मैंने इसको बहुत अच्छे से बताया था, वापस एक बार बता दूं। कितने गया कितने गया कितने गया कितने गया कितने गया, सी this class action, किस तरीके से टू फोर्टी फाइव में क्लास एक्शंस क्रिएट किए जाएंगे, जरा अच्छे तरीके से ध्यान देना। यह है two forty one manner of application, conduct of affairs and the management, ठीक है, ये तो हो गया हमारा। टू फोर्टी टू के ऑर्डर, ये भी हो गया हमारा। टू फोर्टी थ्री नो compensation, ये तो हमारा हुआ ही है। और हाँ, इसके अंदर एक अमेंडमेंट डाला गया है, following subsection shall be added inserted under two forty three namely. तो बहुत अच्छे तरीके से ध्यान देना, कोई भी पर्सन को अगर रिमूव किया जाता है ऑपरेशन एंड मिसमैनेजमेंट में, तो ऐसे सिचुएशन में वो पर्सन उस कंपनी का मैनेजमेंट ऑफ अफेयर नहीं देख सकता पांच साल तक के। ये चीज के ऊपर सवाल आ सकता है, इसको स्टार्ट इसको स्टार मार्क करके रखना, ठीक है। तो ये चीज को याद रखना। Provided central government may with a leave of the tribunal permit such a person to hold such a office before the expiry of said period.
सेंट्रल गवर्नमेंट एनसीएलटी के अप्रूवल के साथ सेम पर्सन को ऑफिस होल्ड करने के लिए अलाउ कर सकता है, लेकिन नॉर्मली एनसीएलटी पांच साल तक डिस्क्वालीफाई करता है, एक बार आपको डिस्क्वालीफाई कर दिया तो। Notwithstanding anything contained, one B भी नया सेक्शन है, और the provision of this act, any other law for the time in force, any contract, memorandum or the article or removal of the person from the office of the director or any office connected with the conduct and management of the affairs of the company, that a person shall not be entitled to be paid any compensation for loss or termination of office. जिस बंदे को आपने निकाला है ऑफिस में से उसको कोई भी कंपेंसेशन नहीं दिया जाएगा। कंसेप्ट समझ में आ रहा है सबको? हाँ ना? ये चीज को बड़े अच्छे तरीके से आपने समझना है। आइडिया क्लियर है मैं क्या कह रहा हूँ? चलो, ये चीज होने के बाद में अगली चीज, this is class action. Class action के ऊपर हम आ गए हैं। क्लास एक्शन मतलब specific amount of deposit holders या specific amount of share holders, इसके लिए कैपिटल होल्डर्स अप्लाई कर सकते हैं क्लास एक्शन के लिए। कितने शेयर होल्डर? क्लास एक्शन मतलब स्पेसिफिक क्लास के ऊपर अगर ऑपरेशन हो रहा है तो, जैसे स्मॉल शेयर होल्डर्स के ऊपर एप्लीकेशन हो रहा है तो वो अप्लाई कर सकते हैं, जो होनी चाहिए five percent in number of members. दूसरा है members in number, share capital नहीं, number of members hundred member या five percent of issued capital holders unlisted company में, या two percent of issued capital holders unlisted company में, which ever is lower. या आपने एप्लीकेशन करना है। अगर डिपॉजिटर्स हो तो फाइव परसेंट हंड्रेड डिपॉजिटर्स या five percent of issued deposit holders, whichever is lower. Tribunal ऐसे सिचुएशन में whether the member और depositor acted in good faith ये चेक करेगा। एविडेंस कोई मिलता है क्या ये चेक करेगा। Whether the cause of action have the right, मतलब क्या ये मेंबर्स और डिपॉजिटर्स का राइट है एप्लीकेशन करना, क्या वो सही बोल रहे हैं ये चेक करेगा, और फिर उसके बाद में ऑर्डर पास किया जाएगा। अगर ये एप्लीकेशन फ्रिवोलियस एंड वेक्सेशियस है, अगर आपको टू फोर्टी फाइव याद है तो अगर एप्लीकेशन फ्रिवोलियस वेक्सेशियस है, फ्रिवोलियस वेक्सेशियस ये वर्ड्स कम गालियां ज्यादा लगती है, आज से गालियां नहीं देना, यही बोलना ये फ्रिवोलियस ये वेक्सेशियस, ठीक है। सो वेक्सेशियस तो बहुत ही गाली लगती है, वेक्सेशियस, समझ में आ रहा है। सो फ्रिवोलियस वेक्सेशियस है, वो वेग है एप्लीकेशन, कोई सेंस नहीं है, कोई एविडेंस नहीं है, तो एनसीएलटी इस एप्लीकेशन को रिजेक्ट भी करेगा। अगर एप्लीकेशन एक्सेप्ट होता है तो उसको पब्लिश करेगा और क्लास को स्पेसिफिक राइट अलॉट करेगा। आप चाहिए तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो और एक बार रीड कर लेना। Go for it fast, amendment notes में ऑलरेडी दिया है। चलो डन। ओके, सो यहाँ पे टू फोर्टी फाइव खत्म होता है। लास्ट सेक्शन है टू फोर्टी सिक्स, वाइंडिंग up के सेक्शन नंबर थ्री थर्टी सेवन से थ्री फोर्टी वन जो भी है ये ऑपरेशन मिसमैनेजमेंट में लगेंगे। अगर ऑपरेशन मिसमैनेजमेंट ठीक से कंडक्ट होता है और कंपनी को वाइंड अप करना पड़ता है, अगर ना क्योर होता है ऑपरेशन एंड मिसमैनेजमेंट क्योर नहीं होता और कंपनी को वाइंड अप करना पड़ता है तो हम टू फोर्टी सिक्स लगाएंगे। छोटा सा सेक्शन है, रीड कर लेना।
यहाँ अच्छा, ऑपरेशन मिसमैनेजमेंट का एक कॉन्सिक्वेंस ये भी है कि आपको प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन का डायरेक्टर अपॉइंट करना पड़ेगा, ये चीज को याद रखना। यहाँ आपका एक और चैप्टर खत्म होता है, ऑपरेशन एंड मिसमैनेजमेंट। कोई क्वेरी है तो पूछ लो, फटाफट लाइक ठोको, दो सौ लाइक टारगेट करते हैं, so go for it fast. दो सौ लाइक का टारगेट खत्म होना चाहिए, so go for it fast. फिर स्ट्रीम बंद करेंगे, पांच मिनट में नई स्ट्रीम ऑन करेंगे। चलो डन। मिनिमम हंड्रेड बोला गया है टू फोर्टी फोर के लिमिट के अंदर, लेकिन फॉस वर्सेस हर बॉटल के हिसाब से दिशा एक मेंबर भी अप्लाई कर सकता है अगर वो कंपनी का one ten share capital hold करता है तो, ये चीज को याद रखना। दिशा झुंझुनू वाला उसी लिमिट के अंदर वन टेंथ शेयर होल्डर भी दिया गया है। प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन हो चुका है बेटा हमारा ऑलरेडी। डायरेक्टर अपॉइंटमेंट क्वालिफिकेशन का रिवीजन देखिए अंकित अग्रवाल, वहां पे ऑलरेडी कवर हो गया है। ठोको जल्दी जल्दी, दो सौ खत्म करो, स्ट्रीमिंग बंद करना है। शानदार, बत्तीस दांत खत्म हो गए उज्जवल मोदी। <laughs> चलो डन। ओके, सो अब मैं स्ट्रीम बंद कर रहा हूँ फाइव मिनट्स के अंदर। कितना अभी ब्रेक चाहिए आपको या नहीं चाहिए? कितने बजे है? पाँच भी नहीं बजे। हम और एक चैप्टर खत्म करेंगे, फिर उसके बाद में देखेंगे ब्रेक लेना है या खत्म ही करना है, let's see. अब इसके बाद जो चैप्टर मैं कवर करने जा रहा हूँ ये आ, ना ही निधि कंपनी है, ना ही रजिस्टर्ड वैल्यू, और ये ऑलरेडी यूट्यूब के ऊपर अपलोड है, वहीं से देखिए। ना ही वाइंडिंग अप है क्योंकि उसको वेटेज बहुत कम है और चैप्टर बहुत बड़ा है जो वनडे रिवीजन में लेना है नहीं है। हम कवर कर रहे हैं फॉरेन कंपनी, क्लियर है कंसेप्ट? फॉरेन कंपनी एप्लीकेबल है तो फॉरेन कंपनी कवर करेंगे, साथ में गवर्नमेंट कंपनी कवर करेंगे। अब छोटे छोटे चैप्टर्स वो खत्म करेंगे हम एक साथ कि जिनके ऊपर आ गया तो चार मार्क्स मिल जाए, क्योंकि चार मार्क के सवाल तो आएंगे ही आएंगे। सो जिनके ऊपर चार मार्क मिल जाए, so foreign company, government company, फिर समय बचा तो will go for special court, N C L T etcetera, ठीक है। So just go for this. मैं स्ट्रीम खत्म कर रहा हूँ। Thank you so much for watching this video.